दोस्तों आपका स्वागत है नई वीडियो में। अब मैं आ गया हूं हार्डकोर technology की वीडियो लेकर और आज मैं बात करने वाला हूं कि क्या आज के वक्त में हार्ड डिस्क इस्तेमाल करने का कोई पॉइंट बनता है, जब हार्ड डिस्क और SSD की कीमतें लगभग समान हो गई हैं, सिमिलर हो गई हैं। तो अगर आप कोई नया कंप्यूटर बनाते हो, कोई laptop अपग्रेड करते हो, कंप्यूटर अपग्रेड करते हो, CCTV या कुछ भी जहां पर आपको हार्ड ड्राइव लगानी है, क्या हार्ड ड्राइव लगानी चाहिए या SSD इस्तेमाल करनी चाहिए, इस चीज के बारे में आज बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे ड्यूरेबिलिटी की। तो भाई जो हार्ड डिस्क है आपको मालूम होगा मेटल की होती है, अंदर उसमें मूविंग पार्ट्स होते हैं, डिस्क है जो बहुत तेज रोटेट करती है, ये ज्यादा हीट में सर्वाइव नहीं कर सकती। और हार्ड डिस्क एक पुरानी technology है, अभी भी इस्तेमाल हो रही है, आगे भी होगी। कीमतें SSD की और हार्ड डिस्क की सब सेम है, तो नॉर्मली ड्यूरेबिलिटी के हिसाब से देखा जाए तो SSD ज्यादा बेटर है, क्योंकि उसके अंदर कोई मूविंग पार्ट नहीं है, वो हीट रेसिस्टेंट भी होती है, प्लास्टिक की बनी होती है, आपको मालूम है प्लास्टिक इंसुलेटर होता है और हीट को पास ज़्यादा होने नहीं देता, जबकि जो मेटल है वो ज़्यादा गर्म हो जाता है और ज़्यादा हीट करता है और लोअर टेम्परेचर में शायद वो ठीक काम ना भी करे, जबकि ये चीज़ SSD के साथ नहीं होती। SSD हल्की भी होती है जबकि हार्ड डिस्क बहुत भारी होती है। फिजिकल डैमेज के हिसाब से देखा जाए तो भी जो SSD है वो ज़्यादा बेटर होती है। आहा, हल्का सा वाइब्रेशन हो गया, हल्का सा झटका लग गया तो हार्ड डिस्क फेल भी हो जाती है। तो यहाँ पर मैं आपको कहूँगा कि SSD जीत जाती है और SSD इसीलिए आपको इस्तेमाल करनी चाहिए। अब बढ़ते हैं आगे। अब अगली जो वजह है कि आपको SSD इस्तेमाल करनी चाहिए, प्राइस तो मैंने आपको बता दिया भाई, 19-20 का फर्क है आजकल, रेट कम हो गया SSD के। दूसरी चीज ये है कि जो SSD होती है उसकी रीड एंड राइट की स्पीड बहुत ज्यादा होती है। मूविंग पार्ट्स नहीं है, सब कुछ चिप्स में और इलेक्ट्रॉनिकली पीसीबी के ऊपर हो रहा है। रीड एंड राइट की स्पीड बहुत ज्यादा, 4-5 गुना, बहुत ज्यादा गुना ज्यादा। जबकि हार्ड डिस्क में क्या है भाई, क्योंकि उसमें फिजिकल मूवमेंट हो रही है तो उसका एक कैप है, मतलब कैप है मतलब एक, एक सर्टेन पॉइंट तक ही वो डेटा को दे सकती है और रिसीव कर सकती है, क्योंकि फिजिकली भी मूव कराने का एक कुछ लिमिटेशंस होती हैं। वहां पर जो भी मोटर लगी है, कुछ भी लगी है, वो एक लिमिट तक ही रोटेट कर सकती है, तो वहां पर लिमिटेशन है। जो हार्डवेयर बेसिस पे जो चीज़ होती हैं या जो मैकेनिकल चीज़ें होती हैं उसमें लिमिटेशन हिट तो करती ही है, जबकि डिजिटल जो चीज़ें होती हैं उसमें लिमिटेशंस बहुत ही कम होती हैं और उसको एक पीक पर ले जाया जा सकता है। तो दोनों के काम करने का तरीका बहुत ही अलग है, इसीलिए आपको बहुत फास्ट डेटा मिलता है। आपने देखा होगा अगर कोई पुराना laptop है आपका जिसमें हार्ड डिस्क लगी हुई है, आप उसे फास्ट करना चाहते हो, 4 गुना ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। सिर्फ आपको एक काम करना है, ना तो रैम बदलना ना तो कुछ भी बदलना है, सिर्फ उसके अंदर की हार्ड डिस्क निकालकर उसमें एक SSD लगा दो, सिंपल। आपके laptop को नई जान मिल जाएगी, वो 10 सेकंड में 5 सेकंड में बूट हो जाएगा।
आपका पुराना laptop है ना, अगर उसमें हार्ड डिस्क लग रही है अभी चेंज कर दो और फिर चेंज करने के बाद नया ऑपरेटिंग सिस्टम डाल के मुझसे बात करना, मैं दावे के साथ कहता हूं कि वो बहुत फास्ट हो जाएगा, मतलब आपने सोचा भी नहीं होगा इतना फास्ट हो जाएगा। तो ये एक चीज़ है भाई कि वो रीड एंड राइट की स्पीड बहुत ज़्यादा है, इसलिए आपको SSD इस्तेमाल करना। आपको पता है जो SSD होती है उसकी 500 एमबीपीएस तक की स्पीड चली जाती है, जबकि आप हार्ड डिस्क की बात करें तो 50 से 150 एमबीपीएस की जो स्पीड है रीड एंड राइट की उतनी ही अचीव कर सकती है। तो आप देख रहे हो कहाँ 50, 100 और कहाँ 550, ज़मीन आसमान का फर्क है। अब एक और चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, ये स्पीड आप और ज़्यादा बढ़ा सकते हो। आपको पता है M dot two N V M E S S Ds आती हैं, ये और छोटी होती हैं यार, इतनी छोटी छोटी एक चिप होती है बस। जैसे पहले वीडियो गेम की कैसेट नहीं आती, वीडियो गेम टीवी गेम जैसे एक चिप लगाते थे एक छोटी सी, आपको याद होगा। तो ऐसे ही छोटी सी एक चिप है, रैम जैसी छोटी सी स्टिक है, उसे आप लगा सकते हो। अब जो सेटा वाली होती है ना, जो सेटा पोर्ट होता है आपके कंप्यूटर में या laptop में, उसके रीड एंड राइट करने की जो स्पीड की कुछ लिमिटेशन है। जी हाँ, पोर्ट की भी लिमिटेशन होती है। आप नॉर्मल साटा वाली लगाओगे तो आप लगा सकते हो, वो 550 एमबीपीएस की स्पीड दे देगी आराम से आपको सेटा पोर्ट में। लेकिन अगर आप NVMe वाली इस्तेमाल करोगे तो वो लगती है PCI स्लॉट में। जो PCI स्लॉट स्लॉट होता है उसके जो डेटा की स्पीड है उस पर्टिकुलर स्लॉट की बहुत ज्यादा है, तो वो एक अलग ही लेवल पर चली जाती है। अगर आपके कंप्यूटर या laptop में M dot two N V M E S S D की जगह है तो मैं तो कहता हूं आपको वही खरीदनी चाहिए। छोटी सी होती है, उसकी स्पीड का अभी तक वो लेटेस्ट स्टैंडर्ड है, कोई टक्कर नहीं, कोई सेटा नहीं, कुछ हार्ड डिस्क नहीं, सबसे टॉप है वो। वो लगा लोगे तो रॉकेट बन जाएगा कंप्यूटर। तो यहां पर भी एडवांटेज मिलता है SSD का, और प्राइसेस में ज्यादा डिफरेंस नहीं है। एक टेराबाइट की, वन टेराबाइट की जो अभी मैंने खरीदी थी NVMe, वो मुझे चार हज़ार, तीन हज़ार आठ सौ में ऐसे में मिल गई, जो कि कोई ज़्यादा प्राइस नहीं है वन टेराबाइट के लिए। तो आपको यही खरीदनी चाहिए। हार्ड डिस्क से तो भाई दूर ही रहो इस मामले में, और हार्ड डिस्क तो उसे दूर दूर तक टच नहीं कर सकती, वो एम डॉट टू जो आती है। अगली चीज है पावर सेविंग। अब देखो, अगर आप laptop इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको पावर का ध्यान रखना है। कंप्यूटर इस्तेमाल कर रहे हो तो भाई बिजली से लगा हुआ है, उसमें पावर सेविंग करके आप करोगे क्या, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, आप हार्ड डिस्क भी इस्तेमाल करो पावर के कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो। लेकिन जब बात आती है Laptops की, तो आजकल यार बैटरी बचानी है सबको। ऐसा laptop चाहिए जो चले ज़्यादा घंटे। वो कैसे चलेगा? जब laptop में हार्ड डिस्क लगी होती है तो आपको पता है उसमें हार्ड डिस्क में मूविंग पार्ट्स हैं, मोटर चल रही है, प्लॉटर चल रहा है, तो भाई उसमें पावर ज़्यादा लगती है, एक मोटर को घुमाने में ज़्यादा पावर लगती है। जबकि बात करें SSD की तो उसमें तो कोई मूविंग पार्ट है ही नहीं। सेमीकंडक्टर्स, चिप, पीसीबीज, प्रिंटेड पीसीबीज, ये सब इस्तेमाल हो रहा है जो कि बहुत कम पावर कंज्यूम करते हैं। इस हिसाब से देखा जाए तो अगर आपके laptop में SSD लगी है तो आपका laptop नो डाउट ज्यादा बैटरी बैकअप देगा इन कंपैरिजन टू जो आप एक ऐसा laptop इस्तेमाल कर रहे हो जिसमें हार्ड डिस्क लग रही है। हार्ड डिस्क में भाई अंदर मोटर घूम रही है, चलती है, वो पावर ज्यादा लगती है भाई, मूविंग पार्ट्स हैं, ज्यादा पावर लगती है, तो बैटरी कम चलेगी।
अभी ये एडवांटेज भी है। तो बैटरी लाइफ आपके laptop की बढ़ जाएगी अगर आप SSD इस्तेमाल करोगे। दूसरी चीज़ है भाई कि लाइटर भी होती है, SSD बहुत हल्की होती है भाई, कोई वजन नहीं होता उसमें। जबकि हार्ड डिस्क उठा के देख लो, देखो एक ढाई इंच वाली SSD एक टेराबाइट की ले लो, कुछ वजन नहीं है उसमें, हल्की सी होती है ऐसे खिलौने जैसे। लेकिन एक टेराबाइट की हार्ड डिस्क बड़ी वाली ले लो बेटा, पूरा कितने किलो की होती है वो, आधा किलो की कितने की, जो भी है बहुत भारी होती है। इससे आपका डिवाइस या जो भी आप सिस्टम बना रहे हो वो ऑब्वियसली बहुत भारी हो जाएगा। भारी चीज़ आजकल कोई खरीदना चाहता नहीं है दोस्तों। हाँ, सोना सब खरीदना चाहते हैं भारी, <laughs> उसके अलावा मुझे नहीं लगता कुछ कोई चीज़ भारी खरीदना चाहता, वो हल्के फुल्के करना चाहते हैं। आप बताओ आपको कौन सी चीज़ हल्की पसंद है, कौन सी भारी? तो ये एडवांटेज भी है वेट का भी, और laptop और computer में एक बहुत मायने रखता है। तो अब बात करते हैं कि क्या होगा आगे। देखो भाई, अब प्राइसेस लगभग सिमिलर हो गए हैं। जिन लोगों ने पहले से लगा ली हार्ड डिस्क वो तो निकाल के फेंकेंगे नहीं। जैसे कंपनियां, वो अभी सर्वर में अगर कोई भी रिडंडेंसी का इस्तेमाल करके, रिडंडेंसी का मतलब एक ही डेटा को दो जगह पर सेव करना, ताकि एक जगह पर अगर खराब हो जाए दूसरी जगह से डेटा रिट्रीव किया जा सके। जितने भी Servers होते हैं वो इस रिडंडेंसी के कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करते हैं। या आपने घर में भी अगर आप कोई सर्वर बनाएंगे आप घर में, तो रिडंडेंसी यूज करना पड़ेगा। तो उसमें क्या होता है कि आप सर्वर जो लेते हैं उसमें एक टेराबाइट एक टेराबाइट की दो हार्ड डिस्क लगी होती है, दोनों में सेम डाटा स्टोर होता है, वो आपको अलग अलग स्टोर नहीं करना पड़ता। आप एक पे पेस्ट करोगे तो ऑटोमेटिकली उसकी कॉपी बन जाती है। इन केस अगर एक हार्ड ड्राइव आपकी जो फेल हो जाए, क्योंकि ये फेल हो जाती है, फिजिकल मूवमेंट है, हल्की सी वाइब्रेशन, हल्की सी चोट, पटक गया, गिर गया, तो वो फेल हो जाएगी, तो आपका डेटा चला जाएगा। लेकिन क्योंकि अब दोनों हार्ड डिस्क में सेम ही डेटा स्टोर है, तो ऐसा थोड़ी होगा एक साथ दोनों खराब होंगी, एक खराब होगी तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा और दूसरी वाली से आप सेम डेटा रिट्रीव कर सकते हो और दूसरी वाली हार्ड ड्राइव को लाके आप चेंज भी कर सकते हो, दोनों में सेम डेटा रहता है, रिडंडेंसी रहती है। तो इसीलिए अभी जो रिडंडेंसी लोग यूज करते हैं Servers में, या जिन्होंने पहले हार्ड डिस्क लगा ली थी जब प्राइस का बहुत डिफरेंस था, तो वो अभी चल रही हैं। लेकिन स्लोली स्लोली जैसे लोग अपग्रेड करेंगे, आगे technology में बढ़ेंगे, तो फ्लॉपी डिस्क की तरह, पहले फ्लॉपी डिस्क चलती थी, इसकी तरह हार्ड डिस्क अब फेड हो जाएंगी और आगे आने वाले वक्त में आपको बहुत हार्डली ही देखने को मिलेंगी हार्ड डिस्क। कोई इक्का दुक्का लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, जिनकी चल रही है वो चल रही है, लेकिन जो अब अपग्रेड करेंगे, अगर कोई स्मार्ट इंसान है तो वो अब SSD ही इस्तेमाल करेगा। साइज कम है, लाइट वेट है, पैसे भी उतने ही हैं, फास्ट है, रिलायबल है, बहुत बढ़िया सब चीज़ है। तो अब हार्ड डिस्क का ख़त्म होना तय है, क्योंकि रेट सिमिलर है और बढ़िया चीज़ है। सस्ते में बढ़िया चीज़ मिलेगी तो क्यों नहीं लेंगे लोग। ये मेरी राय है कि आपको SSD क्यों इस्तेमाल करनी चाहिए। अब यहां पर आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ कि SSD इस्तेमाल क्यों नहीं करनी चाहिए। कुछ नई चीज पता चलेगी, शायद मैं नहीं जानता हूं ऐसा, या कुछ नया ऐसा निकलेगा। तो बताइए, क्या आपके computer में हार्ड डिस्क है या SSD है, और क्यों SSD बढ़िया है या हार्ड डिस्क क्यों बढ़िया है? जो भी आपको लगता है ना, कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Cyber सिक्योरिटी और एथिकल HACKING में इंटरेस्ट हो तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। 299 Rs के तीन एथिकल HACKING कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको एथिकल HACKING सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.